Crownie तो गाइस ये मेरा फ़र्स्ट स्टोरी टाइम वीडियो है तो पसंद आ रहा है तो लाइक कर देना, ठीक है? जैसे आप सबको मालूम है अभी गणेश फेस्टिवल चल रहा है तो मैं गणेश फेस्टिवल से रिलेटेड ही कुछ बोलना चाहूँगा। तो टू थाउज़ेंड फोर्टीन की मेरे पापा के ऑफिस के बाजू में लाल बाग था तो हम लोग वहाँ पे गए थे। दर्शन करके आए सब सब कुछ ये हो गया था फुल एंड फाइनल। तभी हम आधे रास्ते में आए, सब चप्पल पहन रहा था ना, तब मैं देखा मेरा भाई, बड़ा भाई है ही नहीं। मैंने मम्मी को पूछा, मम्मी भाई किधर है? तो मम्मी भी और टेंशन में, किधर है किधर है किधर है? और बाद में पापा बोले, अरे किधर गया वो, तो हमारे साथ ही था इतनी देर। मम और हम लोग सब टेंशन में कि अभी भीड़ में कहाँ पे गया रहेगा वो। उसके बाद हम लोग पूरा ये ढूंढा, अनाउंसमेंट किया कि कोई मेरा भाई ऐसा गुम गया है। उसके बाद हम पापा हमें बोले कि हम एक काम करते हैं, ये ऑफिस जाते हैं, उसके बाद पापा पुलिस स्टेशन में कंप्लेन करवा देंगे। तो तभी जैसे पापा ऑफिस गए, हम भी हम लोग आ रहे थे, तभी एक आदमी मतलब पापा के इधर काम करने वाला बोलता है कि आ, मेरा मेरा भाई को उसने किसी एक औरत के साथ देखा। तो पापा और टेंशन में, मम्मी भी टेंशन में कि अभी अभी ये औरत क्या लेके गई क्या मेरे भाई को, ये हो गया क्या, ऐसे सब। तभी पापा बोले पुलिस स्टेशन तो अभी जाना ही पड़ेगा, तुम दोनों जाओ, मैं जाके पुलिस कंप्लेंट करके आता हूँ। तो मम्मी रो रही थी, तभी हम मैं मम्मी को लेके गया। उसके बाद हम लोग जैसे ऑफिस पहुँचे, मेरा भाई पापा के कंप्यूटर में बैठ के गेम्स खेल रहा है। मेरा इतना सदका, मैंने बोला मम्मी वो तो एक देखो वो तो गेम्स खेल रहा है। मम्मी मम्मी मारेगी नहीं एज यूजुअल, मम्मी प्यार करेगी, मतलब इतने देर के बाद मिला है, हो गया ऐसा सब। वो पापा के एम्प्लॉय के साथ आ गया था। वो मम्मी मम्मी का हाथ छूट गया, उसके बाद वो पापा के एम्प्लॉय के साथ आ गया था। और बोला एम्प्लॉय को, वो एम्प्लॉय बोला मैं फ़ोन करती हूँ, बोलता है मत मत फ़ोन किया तो मम्मी बोलेगी कि गेम्स नहीं खेल। तो भी मम, मम्मी ने मारना चाहिए था लेकिन नहीं मारा। प्यार भी एक चीज़ होती है ना। तो उससे हमें ये सबक मिलता है कि कभी भी कुछ भी हो जाए, अगर तुम खो के वापस आए ना, मम्मी पापा को ज़रूर ये करना, वरना वो बहुत टेंशन में आ जाएंगे, ऐसा सब समझ रहे हो ना। तो अगर आपको ये वीडियो देख के पसंद आया ना तो लाइक करना, और आपको और स्टोरी टाइम वीडियो करना है तो देखना है तो सब्सक्राइब कर। और सबको मेरी तरफ से हैप्पी गणेश चतुर्थी। बाय।